तो आज मैं आप लोगों के साथ सेर करने वाली हूं बहुत ही यूनिक और चटपटी सी रेसीपी तो आज हम बनाएंगे सूजी के अंदर आलू और हरे मटर को श्टफ करके पैनकेक आप इसे सूजी का चीला भी बोल सकते हैं तो यहां पर मैंने ले लिया है 200 ग्राम सूजी तो यह ज्यादा बारिक वाली सूजी नहीं है तो और अब हम इसमें डालेंगे स्वादा नुसार नमक तो मैंने यहां पर आदा छोटा चमच नमक एड़ कर दिया है और उसी के साथ अब हम इसमें डालेंगे आदा टुकड़ा निम्बू कर रस और आप चाहें तो यहां पर निम्बू के बदले दो बड़ा चमच दही भी आड़ कर सकते हैं उससे भी इसका टेश बहुत ही अच्छा आता है तो मैंने यहां पर निम्बू आड़ कर दिया है तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका अच्छा सा स्मूथ सा बैटर बना लेंगे तो अभी हमें इसे ज्यादा पतला नहीं करना है बस हमें सूजी के बराबर पानी डाल कर इसे मिक्स कर लेना है तो हम धीरे धीरे पानी डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे तो देखिए सूजी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है पानी में इसमें और पानी की जरूरत नहीं है अपी तो अब हम क्या करेंगे इसे ढग देंगे और लगबग 15-20 मिनट तक के लिए इसे रेश्ट करने देंगे ताकि सूजी हमारी अच्छी तरह से फूल जाए तो अब हमने यहाँ पर ले लिया एक कड़ाई और हम इसमें एट करेंगे अब 3-4 बड़ा चमच ओयल और ओयल को हमें बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म कर लेना है तो देखिए ओयल हमारा गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें एट करेंगे एक छोटा चमच राई और राई को हम बिल्कुल अच्छी तरह से चटकने देंगे तो राई हमारी चटक चुकी है और इस पॉइंट पर अब हम एट करेंगे इसमें आधा छोटा चमच अधरक लेसन का पेस्ट और इसे भी बिल्कुल एक मिनट तक हम अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे ताकि इस अधरक लेसन को हमने बिल्कुल अच्छी तरह से सौटे कर लिया है तो अब हम इसमें एड करेंगे एक बड़े साइज का बारिक कटा हुआ प्याज और इसे भी हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे तो देखिए प्याज हमारा फ्राई हो चुका है हमें इसे और ज्यादा फ्राई नहीं करना है और इसी के साथ हम इसमें एड करेंगे दो हरी मिर्च बारिक कटीवी और इसे भी हल्का सा सौटे कर लेंगे प्याज के साथ तो देखिए हमने प्याज और हरी मिर्च को अच्छी तरह से सौटे कर लिया है तो अब हम इसमें एड करेंगे मसाले तो मसालों में हम यहां पर डालेंगे हल्दी अधा चोटा चमाच अधा चोटा चमाच लाल मिच का पाड़र अधा चोटा चमाच चिली फलेक्स एक चोटा चमाच जीरा पाड़र एक चोटा चमाच धनिया पाड़र एक बड़ा चमाच चाट मसाला पाड़र एक बड़ा चमाच आम चूर पाड़र तो सारे मसालो को हमने डाल दिया है और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो मसालो को हमने लगवए एक मिनट तक भून लिया है और अब हम इसमें एट करेंगे दो मीडियन साइज के बॉयल आलू जो मैंने roughly mess कर लिया है और इसे अच्छी तरह से mix कर देंगे हम मसालों के साथ तो अब हम इसमें add करेंगे हरा मटर तो मैंने यहां पर एक कटोरी हरा मटर लिया है और अब इन सब को हम अच्छी तरह से mix कर देंगे तो सारी चीजों को हमने mix कर दिया है और इसे के साथ अब हम इसमें add करेंगे स्वादानुसार नमक और नमक के साथ भी हम सारी चीजों को अच्छी तरह से mix कर देंगे तो देखे यह अभी से ही कितना अच्छा लग रहा है तो अब हम इसे ढख देंगे और धीमी आज पर लगबख 10 मिनट तक के लिए पकाएंगे तो 10 मिनट हो चुका है देखे इसमें अच्छा सा steam भी collect हो चुका है इससे हमारे मटर जल्दी soft हो जाएंगे तो देखे हमारे मटर soft हो चुके हैं हमें बस किसी भी चम्मच से इसे हलका मैश कर लेना है तो देखे सारे मिक्सचर को हमने अच्छी तरह से मैश कर लिया है तो हमारी stuffing लगबख तयार है और सबसे आखिर में हम इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया इससे हमारी stuffing और भी flavorful हो जाएगी और फिर से हम इन सारी चीजों को मिक्स कर देंगे तो हमारी stuffing तयार है अब हम इसे ठंडा होने दरग देंगे तो देखे 15-20 मिनट हो चुके हैं और हमारी सूजी भी अच्छी फूल चुकी है तो ये फूल कर काफी थीक हो चुकी है तो एक बर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पाने डालकर इसका स्मूध सा बैटर तयार कर लेंगे हमें इसे ज्यादा पतला नहीं करना है बिलकुल स्मूध सा और गाढ़ा सा बैटर तयार करना है तो हम किसी चमच की मदद से इसे लगातार फेट लेंगे अच्छी तरह से तो हम इसे जितना फेट हैंगे हमारा बैटर उतना ही ज्यादा फ्लपी होगा और सॉफ्ट बनेगे हमारे पैनकेक्स तो देखिए लगबग 10 मिनट हमने इसे अच्छी तरह से फेटा है और इसे स्मूध सा बैटर तियार कर लिया है तो अब हमने ले लिया यहां पर एक तवा और उसमें हम डालेंगे एक चम्मच तेल और उसे ब्रश की मदद से अच्छी तरह से स्प्रेट कर लेंगे पूरे तवे पर तवा भी हमारा गर्म हो चुका है अच्छी तरह से और अब हम किसी चम्मच की मदद से उसमें एट करेंगे बैटर को आप चाहें तो इसे अपने हिसाफ से पतला मोटा बना सकते हैं बस हमें सूजी के बैटर को अच्छी तरह से फैला लेना है तवे पर और जश्ट पंदरा सेकेंड के बाद हमें इसके उपर लगा देना स्टफिंग को तो मैंने यहां पर थोड़ी सी स्टफिंग ले लिए और उसे हाथों से गोल करके फिर फ्लैट कर दिया है और अब हम स्टफिंग को बैटर के सेंटर में लगा देंगे आप ज़्यादा स्टफिंग चाहें तो ज़्यादा स्टफिंग भी डाल सकते हैं और अब हम इसके उपर से फिर से सूजी के बैटर को डालते जाएंगे धीरे-धीरे तो बेसिकली हमें पूरे स्टफिंग को कवर करना है सूजी के बैटर से ताकि उपर नीचे दोनों तरफ से हमारा बैटर अच्छी तरह से सेट हो जाए तो थोड़ा थोड़ा करके हमें हर तरफ से कवर कर लेना है तो हमने अच्छी तरह से कवर कर दिया अब हम इसे ढख कर पकाएंगे लगवग 5 मिनट तक तो देखे 5 मिनट हो चुके हैं अब हम इसे च्र SEC कर लेते हैं तो उपर से हमारी सूजी का बैटर अच्छी तरह से ड्राई हो चुका, एक बार हम इसे हिला कर देख लेते हैं तो देखिए नीचे से इसका अच्छा सा कलर आ चुका है अब हम इसे पलट देंगे धीरे धीरे और अब हम इसमें लगाएंगे ओल तो पैन के चारो तरफ हमें ओल लगा लेना है और थोड़ा सा पैनकेक के ऊपर भी हम डाल देंगे ताकि बिल्कुल अच्छा क्रिश्प और गॉल्डन ब्राउन सा पैनकेक बन कर तयार हो तो चारो तरफ से हमें इसे घुमा घुमा कर अच्छी तरह से सेख लेना है तो देखिए ये वाला हमारा लगभग तयार है ये बिल्कुल अच्छी तरह से सिख चुका है तो हम इसे पिलेट पर निकाल लेंगे तो देखिए पहला हमारा तयार हो चुका है तो अब हम इसे बीच से काट कर देखेंगे कि इसका टेक्स्चर कैसा है तो देखिए हमने इसे बीच से काट लिया है कितनी अच्छी स्टफिंग हुई है इसकी और यह बहुत ही टेश्टी बनते हैं आप भी एक बार जरू ट्राइ करिएगा तो बाकी को भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे पहले हमें बैटर को डालना है हलका सा हम बैटर को फैला लेंगे और जब बैटर हलका सा ड्राइ हो जाए तो उसके उपर हम लगाएंगे स्टफिंग अगर गलती से बैटर ज़्यादा फैल जाए तो आप चमच की मदद से उसे सेट भी कर सकते हैं तो देखिए मैंने इसे सेट कर दिया अच्छी तरीके से अब हम फिर से स्टफिंग के ऊपर से बैटर को लगा देंगे और स्टफिंग को अच्छी तरह से कवर कर देंगे तो देखिए मैंने बिल्कुल अच्छी तरह से कवर कर दिया है अब इसे भी हम ढखकर पकाएंगे लगवग 5 मिनट तक तो पांच मिनट हो चुके हैं उपर से ड्राइ हो चुका है यह अब हम इसे भी पलट देंगे और बिल्कुल उसी तरह से इसके चारो तरफ हम ऑईल स्प्रेट कर देंगे अब हम तवे पर घुमा घुमा कर पैनकेक को अच्छा क्रिस्प होने तक सेक लेंगे तो देखिए हमने इसे दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लिया है और यह दूसरा वला भी हमारा तयार है तो अब हम इसे प्लेट करते हैं तो देखिए तयार हो चुका है जट पड़ बहुत ही असानी से बहुत ही हेल्दी और चट पटा नास्ता आप भी इस पैनकेक की रेसिपी को जरूर ट्राइक और अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसं सबसे पहले मिलेगी तो मिलते हैं मेरे नेक्स रेसिपी वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफीज